हलो दोस्तों कैसे हो आप सब तो चलिए शुरू करते हैं आज की कानी एक सबय की बात है एक गाउ में धेर सारे मुर्गें रहते थे काउ के एक बदमाश बच्चे में किसी एक मुर्गे को तंग कर दिया था मुर्गा परिशा हो उठा उसने तै किया अगले दिन सुबय अब वो आवाज नहीं करेगा सब सोते रह जाएंगे तब सभी को मेरी एहमियत समझ में आएगी और मुझे तंग नहीं करेंगे मुर्गा अगली सुबय कुछ नहीं बोला तब क्या हुआ दोस्तो सभी लोग समय पर उठकर अपने अपने कामों में लग गए इस पर मुर्गे को समझ में आ गया कि किसी के बना किसी का काम नहीं रुकता सब का काम चलता रहता है समझ में आया दोस्तो नैतिक शिक्षा खबन नहीं करना चाहिए आपकी एहमियत लोगों को बिना बताए पता चलती है तो दोस्तो फिर मिलते हैं जल्दी एक और मज़ेदार कहानी के साथ आपकी एल्मेदा